हेलो एंड welcome. तो हमारा नया टॉपिक है Jammu and Kashmir reorganisation act 2019। इस टॉपिक को हम 4 टू 5 लेक्चर्स में खत्म करेंगे। यह है लेक्चर नंबर 1 और आज हम सीखेंगे J&K REORGANISATION ACT के बारे में जो बेसिक बेसिक चीजें हैं वो हम सीखेंगे। और हम देखेंगे आर्टिकल 370 के हटने के बाद ही तो ये आया ना, क्यों आया, कैसे आया, आर्टिकल 370 शील्ड था, कैसे था, क्या था, थोड़ा सा आर्टिकल 370 के बारे में देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे यही REORGANISATION ACT में जो 5 शेड्यूल्स है वो देखेंगे, 14 पार्ट्स है और उन्हीं पार्ट्स में 103 सेक्शंस हैं, वो भी हम इसी लेक्चर में देखेंगे। और हम इस लेक्चर में थोड़ा सा देखेंगे लास्ट में कि 2020 में कुछ और ऑर्डर्स आए थे रिलेटेड टू REORGANISATION। ठीक है, चलिए डियर स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Jammu and Kashmir REORGANISATION ACT 2019 का जो ये एक्ट है, ये किसका एक्ट है? क्या ये स्टेट लेजिस्लेचर का एक्ट है या ये पार्लियामेंट ने एक्ट किया, बनाया, पास किया? अभी सुनो यहां पे, ये एक्ट है पार्लियामेंट का, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट का है ये। और पार्लियामेंट ने इस एक्ट में क्या किया? REORGANISATION किया। किसका REORGANISATION किया? जम्मू एंड कश्मीर स्टेट का REORGANISATION किया। कैसे क्या किया? J&K स्टेट को दो यूनियन टेरिटरीज में डिवाइड किया। एक है जम्मू एंड कश्मीर की यूनियन टेरिटरी, जिसका रीजन दिया गया कि नेशनल सिक्योरिटी या इंटरनल सिक्योरिटी के रीजंस की वजह से हम J&K स्टेट को J&K यूटी में कन्वर्ट करते हैं। और दूसरा जो यूटी बनाया गया J&K स्टेट से वो है लद्दाख यूनियन टेरिटरी। रीजन ये दिया गया कि लद्दाख के लोग चाह रहे हैं कि वहां पे यूटी बने, जिसको बोलते हैं रीजनल एस्पिरेशंस। ओके, इतना समझ आया? तो रीजन भी साथ साथ देना है ना, रीजन भी साथ साथ देना है कि क्यों इसको बनाया आपने यूटी। तो J&K स्टेट, J&K UT, J&K UT क्यों? नेशनल सिक्योरिटी या इंटरनल सिक्योरिटी की वजह से। J&K स्टेट लद्दाख यूटी, लद्दाख यूटी क्यों? रीजनल एस्पिरेशंस की वजह से। लोग लद्दाख के बोल रहे थे हमको यूटी दे दो। तो ये नाम से आपको अंदाजा तो हो गया होगा कि ये एक्ट है पार्लियामेंट का, और जिसमें पार्लियामेंट ने REORGANISATION किया J&K का, J&K स्टेट को दो यूटीज में बनाया। अभी आपको मैं बताऊंगा कि ये जो पार्लियामेंट का ये ताकत है कि वो किसी भी स्टेट को यूटी बना सकता है या यूटीज को स्टेट बना सकता है या स्टेट की बाउंड्री चेंज कर सकता है या स्टेट का नाम चेंज कर सकता है या स्टेट का एरिया चेंज कर सकता है या स्टेट का एरिया कम कर सकता है, इंक्रीज कर सकता है।
जो भी ये स्टेट्स या यूनियन टेरिटरीज के रिलेटेड पार्लियामेंट का पावर है, वो कहां से पार्लियामेंट पावर लाता है? किसने पार्लियामेंट को ये ताकत दिया कि वो जे एंड के को यूटीज में तब्दील करे या यूटीज को जे एंड के यूटीज को स्टेट्स में बनाए या स्टेट्स को मर्ज करे या स्टेट्स को इंक्रीज डिक्रीज एरिया या नाम इंक्रीज डिक्रीज जो भी है, ये पार्लियामेंट को किसने ताकत दिया? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने ये पार्लियामेंट को पावर दिया है। किस आर्टिकल के अंडर? आर्टिकल 3 के अंदर। अभी आप ये बातें समझो, समझो इस बात को। पार्लियामेंट ने जे एंड के में जो ये REORGANISATION लाया वो कैसे लाया? आर्टिकल 3 ने पावर दिया, वो कैसे लाया वो मैं आपको यहां पे बताऊंगा, किसने बिल डाली और किसने साइन किया, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। लेकिन ये 2019 में ही क्यों हुआ? ये पार्लियामेंट ने ये एक्ट 2019 में ही क्यों लाया? उससे पहले जे एंड के को यूटीज क्यों नहीं बनाया गया था? उससे पहले ये आर्टिकल 3 पार्लियामेंट का पावर जे एंड के के ऊपर अप्लाई क्यों नहीं हो रहा था? उससे पहले पार्लियामेंट अपना पावर जे एंड के में क्यों नहीं दिखा रहा था? आर्टिकल 3 जे एंड के के ऊपर अप्लाई क्यों नहीं हो रहा था? 2019 तक वेट क्यों किया? इसको पहले ही क्यों स्टेट से यूटी नहीं बनाया गया? रीजन है आर्टिकल 370। आर्टिकल 370 शील्ड था एक तरह का। आर्टिकल 370 की वजह से स्पेशल स्टेटस मिला था जे एंड के को, जिसकी वजह से कोई भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कानून अप्लाई नहीं होता था इजीली। अगर कराना था तो थोड़ा मुश्किल प्रोसीजर था, वो मैं आपको समझाऊंगा यहां पे, वही मैं आपको समझाऊंगा यहां पे क्या करना था। इंडिया का कोई भी आर्टिकल अप्लाई कराना था तो क्या करना था। आर्टिकल 3 इंडिया का अप्लाई कब हुआ? जब ये शील्ड खत्म हुआ। आर्टिकल 370 जो स्पेशल स्टेटस देता था जे एंड के को, जब वो खत्म हुआ तभी ये पॉसिबल हुआ ये act J and K reorganisation act 2019 का। इन शॉर्ट, पार्लियामेंट ने जो ये एक्ट बनाया जिसमें स्टेट को यूटीज बनाया, ये आर्टिकल 370 के हटने के बाद ही हुआ। ये आर्टिकल 370 के हटने के बाद ही हुआ। अभी सुनो, सुनो इस बात को, यहां पे मैं आपको समझाऊंगा। ये आर्टिकल 3 पार्लियामेंट का पावर, आर्टिकल 370 हटाया गया, तभी जाके पार्लियामेंट ने ये आपके सामने ये एक्ट आया लाया, J and K reorganisation act, J and K into 2 union territories. ये पार्लियामेंट ने कैसे किया और आर्टिकल 3 क्या था, आर्टिकल 370 एक शील्ड कैसा था, यहाँ पे थोड़ा सा मैं बता दूंगा आपको, और यहाँ भी आर्टिकल 370 के बारे में आपको देखने को मिलेगा। कुछ नहीं पढ़ा भाई हमने, इतना ही पढ़ा हमने कि ये पहले जे एंड के था, ये है ना जे एंड के। अभी इस जे एंड के को REORGANISATION ACT की वजह से, 2019 वाले REORGANISATION ACT की वजह से दो यूटीज में डिवाइड किया गया। एक है जम्मू एंड कश्मीर, यहां पे देखो मैप को, और दूसरा है लद्दाख यूनियन टेरिटरी। इतना ही तो मैंने बोला। और किस आर्टिकल के की वजह से पार्लियामेंट के पास ये पावर था? आर्टिकल 3 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की वजह से पार्लियामेंट के पास ये पावर आया कि वो ये वाले मैप को ये वाला मैप बना दे। ठीक है, यही मेरे दोस्तों ऑफिशियल मैप है, याद रखना। अभी पार्लियामेंट ने कैसे किया, याद करो, याद करो 5 अगस्त 2019 जब आपका इंटरनेट बंद हुआ था, जब आपने सुना था कि यहां से बहुत ज्यादा सिक्योरिटी फोर्सेस जे एंड के में आए, जब आपने सुना था कुछ होने वाला है, पता नहीं था किसी को कि क्या होने वाला है, उसको याद करो 5 अगस्त 2019 को जब इंटरनेट खत्म किया गया और उसी दिन ये सारी चीजें हुई, इसलिए ये डेट आपको याद ही होना चाहिए। ठीक है, एग्जाम में आए तो पता चलेगा ना आपको डेट कब से क्या हुआ। अभी सुनो <clears throat> कैसे पार्लियामेंट ने ये किया। पार्लियामेंट आपको पता है कि राज्यसभा का होता है और लोकसभा का होता है। पूरा ध्यान दे दो जहां पे मैं पेन, पेन घुमा रहा हूं। तो पार्लियामेंट आपको पता है कि राज्यसभा और लोकसभा के बना होता है। ओके, सबसे पहले इस एक्ट को बनाने से पहले एक बिल डालनी पड़ती है, J and K reorganisation bill 2019। देखो बिल बाद में एक्ट बनती है, पार्लियामेंट में बिल डालते हैं, प्रेसिडेंट जब तक साइन ना करे तब तक वो बिल ही है, लेकिन वो एक्ट कब बन जाता है? जब प्रेसिडेंट साइन करे। तो सुनो और समझो, इस पार्लियामेंट के अपर हाउस में राज्यसभा में 5 अगस्त 2019 को बिल डालता है अमित शाह। अमित शाह यहां पे बिल डालता है और अमित शाह जो बिल डालता है राज्यसभा में, वो उस बिल का नाम क्या था याद रखना है आपको, J and K reorganisation bill 2019। और जब ये बिल आई राज्यसभा में 5 अगस्त 2019 को, इसी दिन ये बिल यहां पे पास हुई। पास होने के लिए वोटिंग की गई। वोटिंग जब हुई, और वो भी सिंपल मेजॉरिटी से वोटिंग हुई, वोटिंग जब हुई तो 125 वोट फेवर में आए, हाँ भाई इस बिल को पास करो। 61 वोट्स अगेंस्ट आए, नहीं भाई इस बिल को पास मत करो। कौन सी बिल? ये बिल जिसमें जे एंड के को यूटीज बनाना था। तो ये 5 अगस्त 2019 को हुआ। लेकिन ये भी याद रखना, इसी 5 अगस्त 2019 को ही प्रेसिडेंशियल ऑर्डर की वजह से आर्टिकल 370 को रिमूव किया गया। अभी मैंने बोला कि आर्टिकल 370 जब तक था तब तक कुछ नहीं हो सकता था। आर्टिकल 370 को पहले रिमूव किया गया प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से। कैसे रिमूव किया गया प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से, यहां पे ये बातें हमें डिस्कस करनी है। लेकिन समझो इस बात को कि प्रेसिडेंशियल ऑर्डर की वजह से आर्टिकल 370 को जब खत्म किया गया इसी डेट पे 5 अगस्त को ही, और 5 अगस्त को ही आर्टिकल 370 के खत्म होने से ही ये बिल डाली गई। कौन सी bill? J and K reorganisation bill 2019। अभी ये बिल है, अभी ये एक्ट नहीं बना।
कौन सा आर्टिकल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है कि बिल डालो आप एक हाउस में दूसरे हाउस में, और ये भी बोलता है वो आर्टिकल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कि आप फिर उस बिल को स्टेट लेजिस्लेचर भेजो। ये आर्टिकल 3 बोलता है। आर्टिकल 3 बोलता है अगर आपको स्टेट्स में चेंजेस लाने हैं, अगर आपको यूटी या स्टेट में या कहीं पे भी कोई भी चेंजेस लाने हैं, तो एक बिल आप डालोगे पार्लियामेंट में। जब आप बिल डालोगे पार्लियामेंट में, वही बिल आप स्टेट को भी भेजोगे और देखोगे स्टेट की राय उस पर क्या है। स्टेट की सिर्फ राय देखनी है, ना कि स्टेट की मंजूरी। राय देखनी है सिर्फ वो क्या कह रहा है स्टेट, लेकिन स्टेट की वो रिकमेंडेशंस ज़रूरी नहीं है कि पार्लियामेंट के ऊपर कि वो माने। बाइंडिंग ऑन पार्लियामेंट नहीं है वो स्टेट लेजिस्लेचर के रिकमेंडेशंस या उसकी राय। तो इतना समझो। आर्टिकल 3 के अंडर अमित शाह के पास ये पावर था कि वो बिल को इंट्रोड्यूस करे। कौन सी bill? J and K reorganisation bill 2019। लेकिन आर्टिकल 3 बोलता है कि आप स्टेट लेजिस्लेचर में भी वो बिल भेजोगे, जे एंड के स्टेट में भी वो बिल भेजोगे, लेकिन उस टाइम प्रेसिडेंट रूल था, 5 अगस्त 2019 को प्रेसिडेंट रूल था, तो स्टेट लेजिस्लेचर में बिल नहीं भेजनी थी। फिर कहां बिल भेजनी थी? पार्लियामेंट ही बिल भेजनी थी। क्यों? क्योंकि याद रखना, प्रेसिडेंट्स रूल जब यहां पे लगा ना, उसी डेट पे बताया गया कि state legislature is equivalent to parliament and governor is equivalent to president. ये प्रेसिडेंट्स रूल में ही लगाया गया। मेरे दोस्तों, आर्टिकल 370 को हटाना ये रातों रात नहीं हुआ। जब प्रेसिडेंट्स रूल यहाँ पे लगा, यहाँ पे मेरे दोस्तों 19 दिसंबर 2018 को ही प्लानिंग की गई थी। आपके आर्टिकल 370 2019 5 अगस्त आपको याद है, सब कुछ हुआ 5 अगस्त 2019 को हुआ ना स्टार्ट, 5 अगस्त 2019 को सब कुछ। लेकिन आर्टिकल 370 को रिमूव करना, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जे एंड के को रिमूव करना, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर्स जो प्रीवियस थे, पुराने थे, खासकर 1954 वाला, उसको खत्म करना, सब कुछ खत्म करना, ये प्लानिंग एक रात की नहीं थी। आपको लगा, आपको लगा रातों रात सब कुछ हुआ, लेकिन ऐसा नहीं है मेरे दोस्तों। प्लानिंग चल रही थी 2018 19 दिसंबर से, क्योंकि प्रेसिडेंट्स रूल में नॉर्मली नहीं लिखा जा, लिखा जाता है कि आ, कि legislative assembly equal to parliament, नहीं लिखा जाता है नॉर्मली। लेकिन जे एंड के का प्रेसिडेंट्स रूल इस बार का देखो आप डॉक्यूमेंट खोल के, 19 दिसंबर 2018 से जो स्टार्ट हुआ, उसमें थर्ड पॉइंट ये बता रहा है कि legislature assembly of legislative assembly of J and K is equivalent to parliament of India और governor of J and K is equivalent to president of India. अगर लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है तो पार्लियामेंट तो है ना, अगर गवर्नर नहीं होगा तो प्रेसिडेंट तो है ना। लेजिस्लेटिव असेंबली के पावर्स अब पार्लियामेंट के हैं और गवर्नर के पावर्स अब प्रेसिडेंट के हैं। समझ आया थोड़ा सा? ये प्लानिंग एक साल पहले की थी, ऐसा नहीं है। अभी आपको मैं बताऊंगा प्लानिंग कैसे एक साल पहले की थी, क्योंकि आर्टिकल 370 को रिमूव करना बहुत मुश्किल था, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहिए थी।
तो इन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को बनाया लेजिस्लेटिव असेंबली के, और फिर लेजिस्लेटिव असेंबली बनाया पार्लियामेंट के, जो पार्लियामेंट चाहेगा वही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कर लिया। ये बातें मैं आपको समझा दूंगा, अभी रुको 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 रुको, अभी अभी रुको। अभी हमने ज्यादा कुछ नहीं पढ़ा, डरना नहीं मेरी बातों से। इतना ही पढ़ा कि J and K REORGANISATION ने जे एंड के स्टेट को दो यूटीज में बांटा, और इतना ही पढ़ा कि J and K REORGANISATION ACT 2019 में ही क्यों हुआ, क्योंकि इससे पहले आर्टिकल 370 था शील्ड। आर्टिकल 370 को जिस रात हटाया गया, सॉरी आर्टिकल 370 को जिस डे में हटाया गया 5 अगस्त को, उसी दिन उसी दिन उसी दिन उसी दिन अमित शाह ने बिल इंट्रोड्यूस की राज्यसभा में। वो बिल भेजनी थी स्टेट को, उस बिल का नाम क्या है? J and K REORGANISATION bill 2019। उसको स्टेट भेजना था, लेकिन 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 स्टेट इक्विवेलेंट टू पार्लियामेंट है, ये प्रेसिडेंट्स रूल में ऑलरेडी लिखा गया था 2018 के प्रेसिडेंट्स रूल में, जब जे एंड के पे प्रेसिडेंट्स रूल लगा। समझा दूंगा कैसे लगा, क्या लगा, रुको अभी इतना समझाना। State legislature equal to parliament, तो पार्लियामेंट में भेजनी थी, पार्लियामेंट में बिल भेजी तो पार्लियामेंट में भी दोबारा क्या भेजे, तो इन शॉर्ट ये माना गया कि पार्लियामेंट में बिल भेज दी। अब इन शॉर्ट ये माना गया कि स्टेट लेजिस्लेचर में बिल भेज दी गई। अभी जब ये बिल अमित शाह ने 5 अगस्त 2019 को इंट्रोड्यूस किया राज्यसभा में, वहां पे ये पास हुआ क्योंकि ज्यादा लोगों ने फेवर किया इस बिल को, ज्यादा वोट्स मिले। अब 6 को ये लोकसभा में भी पास हुआ, 6 अगस्त 2019 को ये लोकसभा में भी पास हुआ, तीन three hundred seventy votes favour में आए, 70 वोट्स अगेंस्ट आए, मतलब बहुत कम अगेंस्ट, बहुत कम अगेंस्ट, पास यहाँ पे, पास यहाँ पे। जब 5 अगस्त को पास हुआ, 6 अगस्त को पास हुआ, तो ये बिल अभी तक बिल ही है जब तक इसको प्रेसिडेंट साइन ना करे। तो जल्दी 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 प्रेसिडेंट के पास बिल गई और प्रेसिडेंट ने भी इसको साइन किया। अब मैं आपको बताऊं, 50 से ज्यादा पेजेस का ये डॉक्यूमेंट है जो मैं आपको पढ़ाऊंगा। इसमें 103 सेक्शंस है इस रिऑर्गेनाइजेशन में, 50 से ज्यादा पेजेस है, 5 शेड्यूल्स है, 14 पार्ट्स है। पढ़ने का मौका तक नहीं दिया मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को, वहां पे उनको बोला गया कि जल्दी पास करो। तो ये भी एक केस है सुप्रीम कोर्ट में कि रूल्स ऑफ प्रोसीजर फॉलो नहीं किए गए पार्लियामेंट के। पहले फर्स्ट रीडिंग होती है, फिर सेकंड रीडिंग होती है, फिर थर्ड रीडिंग होती है, फिर, फिर बताना पड़ता है, फिर वोटिंग होती है। इधर कोई रीडिंग वीडिंग नहीं, बता दी, बता, बिल अभी हाथ में भी नहीं आई, जे एंड के की बिल अभी हाथ में भी नहीं आई पार्लियामेंट के मेंबर्स के पास कि बोल दिया गया कि वोटिंग करो और जल्दी पास करो। एक ही दिन में इंट्रोड्यूस, एक ही दिन, एक ही दिन ये सब कुछ हुआ। आर्टिकल 370 5 अगस्त को ही रिमूव किया गया, 5 अगस्त को ही ये बिल डाली गई। कौन सी? REORGANISATION ACT 2019। यहां पे आपको क्लियर आएगा आर्टिकल 370 क्यों मैं पहले बोल रहा हूं, रुको अभी। तो जब ये बिल डाली गई और 6 अगस्त को इधर से पास, 9 अगस्त को ये प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद के पास आई और 9 अगस्त को प्रेसिडेंट साहब इसको साइन करते हैं, प्रेसिडेंट एसेंट मिलता है। रामनाथ कोविंद इसको साइन करते हैं जो कि प्रेसिडेंट थे उस टाइम पे, है अभी भी, और उन्होंने इसको साइन किया।
और 9 अगस्त 2019 को ये एक्ट बना। क्यों बना एक्ट? क्योंकि अभी तक बिल ही थी, जब तक इसको प्रेसिडेंट साइन ना करे, प्रेसिडेंट ने साइन किया तो एक्ट बन गया। अब इस एक्ट को फोर्स में लाना था। अच्छा अच्छा मुझे बता, बात बताओ, जब इस एक्ट को बनाया गया, इस एक्ट का नाम क्या है? इस एक्ट का नाम यही है ना जो हम पढ़ रहे हैं, J and K reorganisation bill से ये एक्ट बना, प्रेसिडेंट ने साइन किया और यहां से आगे चल के फिर जे एंड के के ऊपर लागू कराना था, आगे चल के ये जे एंड के के ऊपर फोर्स कराना था। और 31 अक्टूबर 2019 को इसको एनफोर्स कराया गया जे एंड के में, जिसमें फिर, जिसमें फिर लद्दाख यूटी और जे एंड के की यूटी बनी। और ये तो बोला गया कि क्यों बना रहे हो यूटी, इसलिए क्योंकि इंटरनल सिक्योरिटी जे एंड के में चाहिए। क्यों बना रहे हो यूटी, इसलिए क्योंकि लद्दाख के लोग बोल रहे हैं रीजनल एस्पिरेशंस। तो यहां तक तो ठीक आया थोड़ा थोड़ा आपको समझ। अब मैं आपको बताता हूं किसने यह ताकत दिया पार्लियामेंट को कि वो जे एंड के की स्टेट को यूटी बनाए। Article 3 of Indian constitution power देता है पार्लियामेंट को कि वो स्टेट की बाउंड्री चेंज करे, स्टेट का एरिया चेंज करे, स्टेट को यूटी के साथ मिक्स करे, यूटी यूटी मिक्स करे, स्टेट स्टेट मिक्स करे, स्टेट को तोड़े दो यूटीज में, दो स्टेट्स में, हर एक चीज स्टेट कर सकता है, हर एक चीज पार्लियामेंट कर सकता है। इसीलिए बोलते हैं ना सेंट्रल इनडिस्ट्रक्टिबल है, स्टेट्स डिस्ट्रक्टिबल है। या इसी, इसीलिए याद रखना ये बात भी, इवन कि पार्लियामेंट के पास आर्टिकल 3 पता है क्या पावर देता है कि वो entire political map of India change कर सकता है। फिजिकल मैप तो चेंज नहीं कर सकता, माउंटेन वहीं पे है, प्लेट्यूज वहीं पे है, प्लेन्स वहीं पे हैं, लेकिन स्टेट्स की बाउंड्रीज चेंज कर सकता है। Entire, entire political map of India change कर सकता है parliament as per article 3 of Indian constitution. Article 3 जब ये पावर देता था पार्लियामेंट को कि वो कुछ भी करे, तो अभी तक जे एंड के में क्यों नहीं हुआ ऐसा कुछ? क्यों जे एंड के का एरिया इंक्रीज डिक्रीज या, अ, मर्जर नहीं किया गया या ब्रेक नहीं किया गया यूटीज में? क्यों? क्योंकि आर्टिकल 370 स्पेशल स्टेटस देता था जे एंड के को। आर्टिकल 370 के अंदर जे एंड के को स्पेशल स्टेटस मिला हुआ था और आर्टिकल 370 एक शील्ड था जे एंड के के पास। सबसे पहले आर्टिकल 3 को अप्लाई कराने के लिए, अप्लाई कराने के लिए जिसमें आर्टिकल 3 की वजह से पार्लियामेंट जे एंड के को तोड़े दो यूटीज में, और ये टॉपिक आपके सामने आ जाता J and K reorganisation act 2019। सबसे पहले क्या करना था? सबसे पहले शील्ड को हटाना था ताकि आर्टिकल 3 अप्लाई हो जाए जे एंड के के ऊपर और J and K reorganisation act हो जाए। तो इसीलिए मैंने बार बार बोला कि ये J and K reorganisation act, ये बिल लाना, एक्ट बनना, इससे पहले क्या हुआ, आर्टिकल 370 को प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से हटाया गया। कैसे हटाया गया वो मैं बता दूंगा। तो ये स्टेट को यूटीज बनाना आर्टिकल 3 की वजह से पार्लियामेंट ये करता, लेकिन आर्टिकल 370 को पहले हटाना था और आर्टिकल 370 को हटाया गया। हटाया गया, कैसे हटाया गया इधर बता दूंगा।
जब हटाया गया, बहुत मुश्किल है आपको, आपको क्या लगता है बहुत मुश्किल था हटाना? आज तक किसी ने नहीं हटाया, अब बहुत मुश्किल था हटाना। कैसे हटा अगर आपको नहीं पता तो यहां पे पता चलेगा। अभी दोस्तों यहां पे समझो इस बात को कि प्रेसिडेंट कैसे हटा, पहले एक लाइन में जानो। प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाला, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर। उस ऑर्डर का नाम क्या था? The constitution applicable to J and K order 2019। तो प्रेसिडेंट साहब ने ये ऑर्डर निकाला, इसी ऑर्डर की वजह से खत्म किया गया आर्टिकल 370 को। और आर्टिकल 370 के बगैर भी जो बाकी ऑर्डर्स आए थे, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर, खासकर प्रेसिडेंशियल ऑर्डर 1954 वाला, उसको भी खत्म किया गया। ये जो ये है ना 1954 वाला ऑर्डर, ये बहुत बड़ा और ज़बरदस्त प्रेसिडेंशियल ऑर्डर था। प्रेसिडेंट ने इस ऑर्डर की वजह से यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लाई, आर्टिकल 35 ए आया और बहुत सारी चीज़। एक बात मुझे बताओ, आपको क्या लगता है जब यहाँ पे आर्टिकल 35 ए आया प्रेसिडेंशियल ऑर्डर की वजह से, प्रेसिडेंट ने एक ऑर्डर निकाला सिंपल में 1954 वाला, और बोला चलो भाई आर्टिकल 35 ए देते हैं इनको, लैंड राइट्स देते हैं इनको जे एंड के वालों को। आपको क्या लगा इस प्रेसिडेंशियल ऑर्डर की वजह से, आप मुझे जवाब देना, इस प्रेसिडेंशियल ऑर्डर की वजह से जिसने आपको ये आर्टिकल 35 ए दिया, आर्टिकल 35 ए दिया मतलब आपके जमीन के हक दिए, आपके लैंड राइट्स आपको मिले। आप मुझे बताओ क्या आपको इस ऑर्डर से, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से फायदा आया कि नुकसान हुआ? आप में से सारे बच्चे बताएंगे सर सर हमको आर्टिकल 35 ए दिया गया, हमको फायदा आया। मेरे दोस्तों नहीं, असल में ये प्रेसिडेंशियल ऑर्डर 1954 आपको लगता है कि आपको स्टेटस दिया गया, जे एंड के को फायदा आया, जे एंड के को आर्टिकल 35 ए मिला, लेकिन मेरे दोस्तों इस ऑर्डर की वजह से जे एंड के के ऊपर बहुत सारी चीजें अप्लाई हुई। इंडिया का बहुत कम चीजें जे एंड के के ऊपर अप्लाई था, जैसे कि आर्टिकल 1 ही इंडिया का अप्लाई था ऑन जे एंड के के ऊपर, आर्टिकल 370 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन अप्लाई था जे एंड के के ऊपर। लेकिन इस प्रेसिडेंशियल ऑर्डर की वजह से जो लॉलीपॉप दिया गया जे एंड के वालों को, लॉलीपॉप ले लो, आर्टिकल 35 ए ले लो, साथ में election commission of India applicable to J and K, supreme court of India application applicable to J and K, इसी तरह यूपीएससी एप्लीकेबल टू जे एंड के, और भी बहुत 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 सारे कानून इंडिया के एप्लीकेबल टू जे एंड के। पहले ऐसा नहीं था। तो असल में, असल में 1954 ऑर्डर पावर नहीं देता जे एंड के वालों को, पावर छीनता है जे एंड के से, क्योंकि पहले जे एंड के के पास, जे एंड के के ऊपर अप्लाई नहीं होते थे इंडिया के वो आर्टिकल। समझ नहीं आया ना? नहीं आया ना समझ? बहुत अच्छी बात है। कैसे समझ आएगा? बीच का टॉपिक उठा दिया और आपको समझा दिया ना, रुको अभी इधर बातें समझो पहले, ये ऑर्डर क्या होता है फिर ही समझ आएगा। ये आपने समझा ना, तब मेरी बातें फिर से समझ आ जाएंगी। थोड़ा सा, थोड़ा सा वीडियो को फिर से देख लेना।
तो सुनो, आर्टिकल 3 जे एंड के के ऊपर अप्लाई नहीं था आर्टिकल 370 की वजह से। आर्टिकल 370 को रिमूव किया गया। कैसे? प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाला ये, और प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाल के आर्टिकल 370 को रिमूव किया, और इवन के ये वाला ऑर्डर भी रिमूव किया, खत्म हुआ। अभी समझो मेरी, सुपरसीड किया इस ऑर्डर को, इस ऑर्डर को सुपरसीड किया, इस ऑर्डर को। ये, ये आर्टिकल 370 पूरी, पूरा रिमूव नहीं हुआ, आर्टिकल 370 वहीं पे है। अगर आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में देखोगे ना, आर्टिकल 370 वहीं पे है। आर्टिकल 370 की लैंग्वेज रिमूव की गई, आर्टिकल 370 का कंटेंट रिमूव किया गया, आर्टिकल 370 के अंदर जो प्रोविजंस थे वो रिमूव किए गए, आर्टिकल 370 के अंदर जो पॉइंट्स थे वो रिमूव किए गए हैं। आर्टिकल 370 वही है, वहां पे नए पॉइंट्स आए हुए हैं, नई चीज़ें लिखी गई है कि जे एंड के अब पूरी तरह से इंडिया का है, पूरा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन उधर एप्लीकेबल है, जे एंड के की कोई स्पेशल स्टेटस नहीं है, उधर कोई फ्लैग नहीं है, उधर कोई कॉन्स्टिट्यूशन सेपरेट नहीं है, सिंगल सिटीजनशिप है, वो ये जो भी लिखा है आर्टिकल 370 में, तो लैंग्वेज चेंज हुई है। अभी समझो, आर्टिकल 370 ही बोलता, अच्छा अच्छा आपके दिमाग में होगा sir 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 आपने बोला आर्टिकल 370 को रिमूव किया प्रेसिडेंट ने, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर ने, किसने ताकत दिया प्रेसिडेंट्स को कि वो आर्टिकल 370 को रिमूव करे? आपके जहन में यह सवाल होगा ना, अरे किसने ये प्रेसिडेंट को ताकत दिया कि वो आर्टिकल 370 को रिमूव करे? आर्टिकल 370 ही ये ताकत देता है कि तुम मुझे रिमूव करना। आर्टिकल 370 खुद, जब हम पढ़ेंगे एक समझ आएगा आपको, आर्टिकल 370 खुद प्रेसिडेंट को ये पावर देता है कि प्रेसिडेंट साहब आप ऑर्डर निकालिए और मुझे रिमूव कीजिए। तो ये प्रेसिडेंशियल ऑर्डर जो आपने देखा 2019 वाला, वो कैसे प्रेसिडेंट ने निकाला? किसने ये प्रेसिडेंट को हक दिया? क्या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया? हाँ, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल ने दिया? आर्टिकल 370 ने। तो आर्टिकल 370 खुद प्रेसिडेंट को ये ऑर्डर देता है कि प्रेसिडेंट साहब आप ऑर्डर निकाल के कैसे मुझे रिमूव कर सकते हो, पार्टली या होली, आधा या पूरा। यही हम देखेंगे आगे। तो यहां पे समझना, आर्टिकल 370 की वजह से ही प्रेसिडेंट ऑर्डर निकाल सकता है और आर्टिकल 370 को भी खत्म कर सकता है। आर्टिकल 370 की वजह से प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा, जैसे ये ऑर्डर निकाला था पहले, लेकिन इस ऑर्डर की वजह से आर्टिकल 370 खत्म नहीं हुआ। अब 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 ये ऑर्डर भी निकला है आर्टिकल 370 की वजह से, ये ऑर्डर भी निकला है आर्टिकल 370 की वजह से। एक तो एक तो एक तो एक तो इस ऑर्डर ने आर्टिकल 370 को खत्म किया और दूसरा इस ऑर्डर ने पुराने ऑर्डर को भी खत्म किया। तो समझने वाली बात यह है, किसने बोला प्रेसिडेंट को ऑर्डर निकाले? आर्टिकल 370 ने बोला प्रेसिडेंट को ऑर्डर निकाले। इवन कि प्रेसिडेंट को ऑर्डर, प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालता, कैसे निकालता इधर देखेंगे। इवन कि यह भी लिखा है कि प्रेसिडेंट साहब आप ऑर्डर निकाल के मुझे भी हटा सकते हो।
अब समझो कैसे प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालता है और हटा सकता है। उसके लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का बहुत बड़ा पंगा पड़ रहा था। और इस बार क्या किया गया, बहुत खतरनाक प्लानिंग की गई थी। ये प्लानिंग एक दिन की नहीं थी, ये प्लानिंग एक साल पहले की थी। 2019 में हुआ, 2019 से एक साल पहले की प्लानिंग चल रही थी कि हम अगले साल ऐसा स्टेप उठाने जाएंगे। इसलिए प्रेसिडेंट रूल में पहले ही लिख लो, legislative assembly equal to parliament, governor equal to president. अब सुनो आगे, सुनो आगे। जब ये, ये, ये जो हम पढ़ रहे हैं J&K REORGANISATION ACT 2019, जब ये आया फोर्स में, वजूद में, तो 14 पार्ट्स, मतलब जब ये बना तो इसमें कितने पार्ट्स थे? 14 पार्ट्स, 103 सेक्शंस और 5 शेड्यूल्स, वो हम देखेंगे। ये है 5 शेड्यूल्स, ये है पार्ट्स, और इसके, इसके अंदर ही आपको सेक्शंस देखने को मिलेंगे। ठीक है, इतना समझ आया मेरे दोस्तों? ओके, अभी हमको समझना है थोड़ा सा आर्टिकल 370। अब हम समझेंगे आर्टिकल 370 के बारे में। इतना आपको पता होगा कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन के बारे में थोड़ा सा आपको याद ही होगा। जब यहाँ पे हरि सिंह गए थे दिल्ली कि हमें बचाओ, पाकिस्तान से ट्राइबल एरियाज आ रहे हैं, तो फिर इंडिया ने अपना फौज भेजा कश्मीर में। लेकिन इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन में यह भी बताया गया कि इंडिया के पास तीन चीज़ें होंगी, एक है डिफेंस और है एक्सटर्नल अफेयर और होगा कम्युनिकेशन। डिफेंस, एक्सटर्नल अफेयर और कम्युनिकेशन, किसी बुक में फाइनेंस भी लिखा होता है, लेकिन सुनो, डिफेंस, एक्सटर्नल अफेयर और कम्युनिकेशन जे एंड के का इंडिया के हाथ में होगा। इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन में ये मोटे-मोटे तौर पर लिखा था। इसी इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन, एसेशन को लीगैलिटी देने के लिए, इस डॉक्यूमेंट को लीगल बनाने के लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 370 को इंट्रोड्यूस किया गया, जिससे जे एंड के को स्पेशल स्टेटस मिला। इसी आर्टिकल 370 की वजह से constitution of J and K बना। इसी आर्टिकल 370 की वजह से आर्टिकल 35 ए बना। इसी आर्टिकल 370 की वजह से आर्टिकल 370 रिमूव हुआ, आर्टिकल 370 एब्रोगेट हुआ। आर्टिकल 370 एक्चुअल में रिमूव नहीं हुआ है, उसका कंटेंट या उसके अंदर की बातें रिमूव की गई है। वो जो बातें थी वो नहीं रही उधर, दूसरी बातें उधर लगाई गई। अभी आपको ये आर्टिकल 370 समझना पड़ेगा मेरे दोस्तों, तभी आपको सारी पिक्चर दिमाग में आएगी कि ये प्रेसिडेंट बार-बार ऑर्डर निकाल रहा है, वो ऑर्डर, ये ऑर्डर। प्रेसिडेंट को किसने ये हक दिया कि वो ऑर्डर निकाले? आर्टिकल 370 ने ही ये हक दिया कि प्रेसिडेंट ऑर्डर निकाले। तो इन्हीं बातों को हम समझेंगे। तो ये बात याद रखना, डिफेंस, एक्सटर्नल अफेयर और कम्युनिकेशन जे एंड के का इंडिया के हाथ में है।
और या ये भी याद रखना, ये भी याद रखना जो कि आर्टिकल 370 बोलता है, इंडिया का जे एंड के के ऊपर आर्टिकल 1 अप्लाई होगा और इंडिया का जे एंड के के ऊपर आर्टिकल 370 अप्लाई होगा, ये वाला आर्टिकल अप्लाई होगा। तो इंडिया के दो ही आर्टिकल्स जे एंड के के ऊपर अप्लाई होते थे, आर्टिकल 1 और आर्टिकल 370। और इंडिया के तीन ही पावर जे एंड के के ऊपर अप्लाई होते थे, इंडिया का डिफेंस, एक्सटर्नल अफेयर और कम्युनिकेशन जे एंड के के ऊपर, मतलब जे एंड के के ये तीन पावर्स इंडिया के हाथ में थे, ठीक है। और इंडिया के दो आर्टिकल्स जे एंड के के ऊपर लागू होते थे। पहली कंडीशन ऐसी थी, पहली सिचुएशन ऐसी थी। तो सुनो मेरे दोस्तों, अब सुनो, आर्टिकल 370 का जो ये पॉइंट वन है, सब आर्टिकल 2 है, सब आर्टिकल 3 है, इन तीनों को समझना है, सारी क्लियर पिक्चर आ जाएगी। आर्टिकल 371 ए बी सी डी बातें बोलता है। ए बात है आर्टिकल 238 apply not on J and K, ये बात आप छोड़ दो, इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़ा सा बता दूंगा। मेरे दोस्तों, जब इंडिया बना था तो स्टेट्स को डिवाइड किया गया था, category A, category B, category C, category D. A B C D category इस आर्टिकल 238 के अंदर बनाया गया। मेरे दोस्तों, ये जो आर्टिकल 238 यहां पे आपने देखा, यही आर्टिकल 238 बोलता था A B C D category बनाओ स्टेट्स की, और जे एंड के की कैटेगरी सी में आया, लेकिन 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 आर्टिकल 370 ने बोला अरे वो आर्टिकल अप्लाई नहीं है जे एंड के के ऊपर, इसलिए ये बात उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ दो इस बात को, कभी नहीं आएगा आपकी आंखों के सामने, कभी इसमें सवाल नहीं आ सकता, कम चांसेस है। अभी जो कंसेप्ट आपका बनाना है वो यहां से बनाना है, तो समझो प्रेसिडेंट ऑर्डर कैसे निकालेगा, वो आर्टिकल 370 ही बोलता है कैसे। आर्टिकल 371 बी क्या बोलता है? बोलता है कि अगर यूनियन लिस्ट या कंकरेंट लिस्ट का पावर जे एंड के के ऊपर लगाना हो तो प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा। और यहां पे डी क्या बोलता है? डी बोलता है कि अगर कोई आर्टिकल इंडिया का जे एंड के के ऊपर लगाना हो तो प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा। आर्टिकल 371 बी बोलता है पावर यूनियन लिस्ट या कंकरेंट लिस्ट का। आर्टिकल 371 डी बोलता है आर्टिकल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का। बाकी सेम सेम है, फर्क सिर्फ इतनी है, यहां पे इसको नजदीक लाऊं क्या, नजदीक लाऊं, ओके, फर्क सिर्फ इतनी है, यहां पे आर्टिकल है, यहां पे पावर है। इंडिया का पावर यूनियन लिस्ट में या कंकरेंट लिस्ट का, और यहां पे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल, ठीक है। तो सुनो, अगर ये इंडिया है, ये जे एंड के है, इंडिया का यूनियन लिस्ट, यूनियन लिस्ट क्या होता है? इंडिया के पावर्स यूनियन लिस्ट में होते हैं, सेंट्रल लिस्ट, ओके। और कंकरेंट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट क्या है? जहां पे स्टेट और सेंटर के पावर्स होते हैं, जहां पे स्टेट और सेंटर का के लिस्ट लिखे हुए होते हैं कि कहां कहां काम करेंगे सेंटर और स्टेट मिलके, कंकरेंट लिस्ट। इसी यूनियन लिस्ट या कंकरेंट लिस्ट में कोई भी बात इंडिया की अप्लाई करानी हो जे एंड के के ऊपर तो प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा। लेकिन याद रखना, प्रेसिडेंट जब ऑर्डर निकालेगा तो जे एंड के के अंदर एक असेंबली होती है जिसको बोलते हैं लेजिस्लेटिव असेंबली। प्रेसिडेंट जब ऑर्डर निकालेगा तो legislative assembly of J and K को कंसल्ट करना है या जे एंड के की लेजिस्लेटिव असेंबली से कंकरेंस लेना है। इन दो बातों को समझ लिया ना आपने तो आपने पूरा टॉपिक समझ लिया। कंसल्ट क्या होता है, कंकरेंस क्या होता है। हाँ हाँ, लेजिस्लेटिव असेंबली से कंसल्टेंस करना है या लेजिस्लेटिव असेंबली से कंकरेंस लेना है। एक जगह, एक जगह मैंने बोला कंसल्ट करना है, दूसरी जगह मैंने बोला कंकरेंस लेना है। करना है, लेना है। कंसल्ट करना है का मतलब सिर्फ बोलना है लेजिस्लेटिव असेंबली को। प्रेसिडेंट ऑर्डर निकाल के बोलेगा लेजिस्लेटिव असेंबली को, भाई मैंने कंसल्ट किया, ये काम किया मैंने। यहां पे प्रेसिडेंट ऑर्डर निकाल के कंकरेंस लेगा लेजिस्लेटिव असेंबली से, मंजूरी होता है कंकरेंस। कंसल्ट होता है, जा भाई प्रेसिडेंट, देखो कंसल्ट क्या होता है। मैं प्रेसिडेंट हूं, मैंने ऑर्डर निकाला जे एंड के का, आ, के ऊपर इंडिया का ये पावर अप्लाई है, मैंने ऑर्डर निकाला इंडिया का ये power applicable on J and K, order निकाला तो मैं स्टेट को सिर्फ कंसल्ट करूंगा। या कंकरेंस क्या होता है, ऑर्डर निकाला तो मैं J and K state legislative assembly से कंकरेंस लूंगा, मंजूरी लूंगा। तो सुनो और समझो, कब लेता है, कब लेता है प्रेसिडेंट कंकरेंस और कब करता है प्रेसिडेंट कंसल्ट लेजिस्लेटिव असेंबली को। याद रखना, अगर ये इंडिया है, इंडिया का यूनियन लिस्ट है या कंकरेंट लिस्ट है, मतलब कि इंडिया के पावर्स इन शॉर्ट वो अप्लाई कराने हैं जे एंड के के ऊपर। मान लिया जे एंड के में कौन है, लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है। तो आर्टिकल 371 भी बोलता है कि यूनियन लिस्ट कंकरेंट लिस्ट का पावर जे एंड के के ऊपर अप्लाई करना है तो प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा। पीओ मतलब प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा। अगर वो ऑर्डर, अगर वो ऑर्डर याद रखना, अगर वो ऑर्डर एक्सटर्नल अफेयर, कम्युनिकेशन और डिफेंस के रिलेटेड है, अगर वो presidential order external affair, communication और डिफेंस के रिलेटेड है तो प्रेसिडेंट साहब सिर्फ और सिर्फ कंसल्ट करेगा legislative assembly of J and K से, सिर्फ कंसल्ट करेगा। बोलेगा देखो भाई ऑलरेडी एक्सटर्नल अफेयर, कम्युनिकेशन और डिफेंस हमारे हाथ में है, देखो जे एंड के हो, देखो J and K, already external affair, communication और डिफेंस हमारे हाथ में। अब हमारे यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट में कुछ बातें हैं जो कि एक्सटर्नल अफेयर, कम्युनिकेशन और डिफेंस के रिलेटेड है, तो बस ये आज से एप्लीकेबल टू जे एंड के, आज से ये एप्लीकेबल टू जे एंड के। तो सिर्फ कंसल्टेंस, कंसल्टेंस मतलब बोलना।
कंकरेंस कब लेगा? प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा, और अगर वो ऑर्डर, अगर वो ऑर्डर एक्सटर्नल अफेयर के रिलेटेड नहीं था, कम्युनिकेशन के रिलेटेड नहीं था, डिफेंस के रिलेटेड नहीं था, तब प्रेसिडेंट कंसल्ट नहीं करेगा, तब प्रेसिडेंट मंजूरी लेगा लेजिस्लेटिव असेंबली से। यह फर्क है। कब, कब, कब प्रेसिडेंट कंसल्ट करेगा लेजिस्लेटिव असेंबली को? जब एक्सटर्नल अफेयर, डिफेंस और कम्युनिकेशन के रिलेटेड कोई बात हो। कब प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट ऑर्डर निकाल के कंकरेंस लेगा लेजिस्लेटिव असेंबली से? जब एक्सटर्नल अफेयर और डिफेंस और कम्युनिकेशन के रिलेटेड बात ना हो, जब इनके रिलेटेड बात ना हो, जब इनके रिलेटेड यूनियन लिस्ट या कंकरेंट लिस्ट का पावर ना हो। चलिए डियर आगे, आगे हम देखते हैं। आर्टिकल 371 सी क्या बोलता है। अगर ये समझ नहीं आया ना कंसल्ट कंकरेंस, यहाँ पे समझ आएगा, क्योंकि एक जैसी बातें हैं, फर्क सिर्फ इतनी है यहाँ पे पावर है यूनियन लिस्ट कंकरेंट लिस्ट का, सेंटर का, इंडिया का, और यहाँ पे आर्टिकल है। आर्टिकल 371 सी क्या बोलता है? आर्टिकल 1 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन और article 370 of Indian constitution applicable to J and K. ठीक है, बहुत आसान है। आर्टिकल 370 खुद बोलता है कि मैं अप्लाई हूं जे एंड के के ऊपर, और इंडिया का आर्टिकल 1 अप्लाई है जे एंड के के ऊपर। सिर्फ दो ही आर्टिकल्स अप्लाई थे जे एंड के के ऊपर एज पर आर्टिकल 370, 1 और 370 खुद। 1 क्या है? 1 होता है जिसमें इंडिया नेम देता है स्टेट्स के और यूनियन टेरिटरीज के, बाकी इंडिया का कोई आर्टिकल अप्लाई, अप्लाई नहीं था जे एंड के के ऊपर। लेकिन सुनो मेरे दोस्तों, ये जो डी है ना, ये बोलता है अगर इंडिया का इन दो के बगैर कोई दूसरा आर्टिकल अप्लाई कराना है, अदर आर्टिकल्स अगर इंडिया के अप्लाई करने हैं जे एंड के के ऊपर, तो प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा। प्रेसिडेंट जब ऑर्डर निकालेगा तो वो या तो कंसल्ट करेगा legislative assembly of J and K, या कंकरेंस लेगा legislative assembly of J and K, जो कि जे एंड के की असेंबली है। कंसल्ट कब करेगा? जबकि एक्सटर्नल अफेयर, डिफेंस और कम्युनिकेशन के रिलेटेड की वो कोई आर्टिकल हो, कोई पावर नहीं, यहां पे पावर है, यहां पे आर्टिकल हो, तब कंसल्ट करेगा। कंकरेंस कब लेगा? लेजिस्लेटिव असेंबली से। प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा लेकिन कंकरेंस मंजूरी लेगा लेजिस्लेटिव असेंबली से। कब? जब वो आर्टिकल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का एक्सटर्नल अफेयर के रिलेटेड नहीं हो, डिफेंस के रिलेटेड नहीं हो, कम्युनिकेशन के रिलेटेड नहीं हो, तब कंकरेंस लेगा। एक बात बोलूं, एक बात बोलूं, सिंपल में याद रखो, एक्सटर्नल अफेयर, डिफेंस और कम्युनिकेशन के रिलेटेड कोई भी बात हो कंसल्ट करेंगे, सिर्फ कोई भी आर्टिकल हो सिर्फ कंसल्ट करेंगे स्टेट, जे एंड के स्टेट से। अगर एक्सटर्नल अफेयर, डिफेंस और कम्युनिकेशन के रिलेटेड कोई बात ना हो तब मंजूरी लेंगे legislative assembly, J and K legislative assembly से, तब मंजूरी लेंगे जे एंड के लेजिस्लेटिव असेंबली से अगर कोई आर्टिकल हो उनके बगैर। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब याद रखना, अब याद रखना, लेजिस्लेटिव असेंबली ने अगर कंकरेंस भी दे दिया, जे एंड के के लेजिस्लेचर ने, जे एंड के ने अगर इजाजत भी दे दी, मंजूरी भी दे दी, तो याद रखना आर्टिकल 372 पता है क्या बोलता है? कंकरेंस के बाद भी लेजिस्लेटिव असेंबली जब कंकरेंस देगा उसके बाद भी, उसके बाद भी, उसके बाद भी constituent assembly of J and K का फाइनल डिसीजन होगा। Constituent assembly of J and K का फाइनल डिसीजन होगा, ये आर्टिकल 372 बोलता है। तो यहाँ पे constituent assembly of J and K को बहुत ज़्यादा पावर है। आर्टिकल 373 पता है क्या बोलता है? अगर, अगर, अगर आप इस आर्टिकल 370 को रिमूव करना चाहते हो तो प्रोसीजर क्या है? प्रोसीजर है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली रिकमेंड करेगी प्रेसिडेंट को कि वो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर दे दे। आर्टिकल 370 खुद ये बोलता है। कैसे आर्टिकल 370 को रिमूव करोगे आप, कैसे हटाओगे आर्टिकल 370 को? होली मतलब सारा या पार्टली। आर्टिकल 370 का 3 ये बोलता है कि आप मुझे कैसे हटा सकते हो, पूरा का पूरा या आधे आधा। बोलता है सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली रिकमेंडेशन देगी, रिकमेंड करेगी, रिकमेंड करेगी किसको? प्रेसिडेंट को। आप ऑर्डर निकालिए, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर निकालिए और आर्टिकल 370 को खत्म कीजिए, होली या पार्टली। तो अगर आर्टिकल 370 को हटाना है तो प्रेसिडेंट का ऑर्डर चाहिए, प्रेसिडेंट का ऑर्डर चाहिए, लेकिन किसके कहने पे, किसकी रिकमेंडेशन पे? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की रिकमेंडेशन पे। मेरे दोस्तों इनिशिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इनिशिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इनिशिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या इनिशिएशन? सबसे पहले यहाँ पे प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा, फिर स्टेट लेजिस्लेचर की असेंबली पे वो ऑर्डर जाएगा, वहाँ पे कंसल्टेंस या मंजूरी लेगा। यहाँ पे भी सबसे पहले अगर इंडिया का जे एंड के के ऊपर लागू कराना है कोई भी चीज़, आर्टिकल, कोई आर्टिकल, प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा, फिर जे एंड के की लेजिस्लेटिव असेंबली के पास सेकंड स्टेप है, लेकिन पहला स्टेप है इनिशिएशन है, प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालेगा। लेकिन अगर आर्टिकल 370 को रिमूव करना है तो बहुत खास बात यहां पे है, प्रेसिडेंट डायरेक्टली ऑर्डर नहीं निकालेगा, प्रेसिडेंट डायरेक्टली ऑर्डर नहीं निकालेगा, इनिशिएट कौन करेगा? सबसे पहला स्टेप किसका होगा? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली रिकमेंड करेगी प्रेसिडेंट को। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का पहला पॉइंट है यहाँ पे, प्रेसिडेंट पहले, पहले इनिशिएट प्रेसिडेंट करेगा, प्रेसिडेंट करेगा, लेकिन यहाँ पे इनिशिएट करेगा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ही बोलेगा आर्टिकल 370 को हटाना है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने जे एंड के के बोला है 2018 में बोला गया कि जे एंड के जो है ना उसमें लिखा हुआ होता है कि आर्टिकल 370 is temporary transition provision लिखा हुआ होता है ना, लेकिन सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों ने, दोनों ने बोला है आर्टिकल 370 is not temporary, it's permanent. क्यों टेम्पोररी? ये कब तक था? जब तक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी जे एंड के की। ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जे एंड के की है मेरे दोस्तों, जिसने जे एंड के का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, not constituent assembly of India.
जिस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को लोगों ने चुना, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आज है नहीं, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने जे एंड के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया, जिसको जे एंड के के लोगों ने चुना, जिसका काम था कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जे एंड के बनाना, वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आज है नहीं। तब किसने प्रेसिडेंट को बोला आर्टिकल 370 को रिमूव करो? मैं ये बात बोल रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने बोला था आर्टिकल 370 is not temporary, it's permanent. क्यों टेम्पोररी किस लिए था? इसलिए था क्योंकि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जब चाहती इसको रिमूव करती। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली तो खुद डिसॉल्व हुई, उसने अपने आप को डिसॉल्व किया, लेकिन वो ये भूल गई आर्टिकल 370 को क्या करना है, क्या उसको रखना है इंडिया के साथ आर्टिकल 370 को या रिमूव करना है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से, क्योंकि हक उसी के पास था, हक उसी के पास था आर्टिकल 370 को रिमूव करने का। इतना कुछ आपने पढ़ा, अब मैं आपको एक सवाल पूछता हूं, फिर कैसे, कैसे आर्टिकल 370 को रिमूव किया गया? अगर यहां पे साफ-साफ लिखा है आर्टिकल 370 को रिमूव करने के लिए सबसे पहले constituent assembly of J and K चाहिए, तो कैसे आर्टिकल 370 को रिमूव किया गया? आपके दिमाग में ये सवाल है। अब मैं दिखाता हूं 5 अगस्त को क्या हुआ। 5 अगस्त 2019 को क्या हुआ, सुनो। प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाला, उस ऑर्डर का नाम क्या था? The constitution. ये मैंने जो ऊपर ऑर्डर बोला ना, यही, यही, यही जिससे, जिससे मैंने बोला आर्टिकल 370 को रिमूव किया गया और जिस पे मैंने बोला पुराना ऑर्डर भी सबसीड किया गया, ठीक है ना। तो, तो इस ऑर्डर का नाम क्या है? The constitution applicable to J and K order 2019। तो सुना, ये जो प्रेसिडेंट का ऑर्डर है ये क्या है? The constitution applicable to J and K order 2019। ये प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाला कब? 5 अगस्त 2019 को। लेकिन आप बोलोगे सर प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालता constituent assembly of J and K की रिकमेंडेशन पे, लेकिन यहाँ पे किसने रिकमेंडेशन दे दी? Constituent assembly of J and K तो है नहीं, तो फिर किसके कहने पे प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाला? सुनो मेरे दोस्तों, पहले यहाँ आओ, फिर आपको सारी बातें समझ में आएंगी। आपको इतना पता है, ज्यादा नहीं बोलूंगा मैं, आपको इतना पता है कि गवर्नर रूल यहां पे जे एंड के में लगा कब? 19 जून 2018 को लगा ना, 2018 को। 6 महीने गवर्नर रूल चला, क्योंकि यहां पे जे एंड के में डायरेक्टली प्रेसिडेंट्स रूल नहीं लगता है। इंडिया की एक ही स्टेट है जे एंड के जिसमें डायरेक्टली प्रेसिडेंट्स रूल नहीं लगता है मेरे दोस्तों। यहां पे पहले 6 महीने गवर्नर रूल चलेगा, फिर 6 महीनों के बाद प्रेसिडेंट्स रूल लग सकता है। तो गवर्नर रूल कब लगा? 19 जून 2018। तो 6 महीने चला गवर्नर रूल। जब गवर्नर रूल चला 6 महीने, उसके बाद 19 दिसंबर 2018 को प्रेसिडेंट्स रूल लगा। आफ्टर 6 मंथ्स प्रेसिडेंट्स रूल यहां पे लग सकता था जे एंड के में।
जब प्रेसिडेंट्स रूल लगाना तो प्रेसिडेंट्स रूल के उस डॉक्यूमेंट में अगर आप पढ़ोगे उसके अंदर थर्ड पॉइंट जो है वो देखो, वो पहली बार थर्ड पॉइंट आया है। किसी भी प्रेसिडेंट्स रूल में वो थर्ड पॉइंट नहीं था, जो कि इस बार के प्रेसिडेंट्स रूल में थर्ड पॉइंट लगाया गया था। 19 दिसंबर 2018 के प्रेसिडेंट्स रूल में वो थर्ड पॉइंट लगाया गया था। उस प्रेसिडेंट्स रूल को पढ़ना और तीसरा पॉइंट देखना क्या था। तो प्लानिंग 2018 से ही थी आर्टिकल 370 को हटाने की। उसमें पता है क्या लिखा था? उसमें लिखा था लेजिस ड्यूरिंग इमरजेंसी, उसमें लिखा था कि प्रेसिडेंट्स रूल के दौरान, प्रेसिडेंट्स रूल में लिखा था, जब वो लगाया गया था तो डॉक्यूमेंट में क्या लिखा था, प्रेसिडेंट्स रूल के दौरान क्या होगा, legislative assembly is equivalent to parliament of India. अगर लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है यहाँ पे तो पार्लियामेंट जो करेगा तो वो लेजिस्लेटिव असेंबली ने किया। Governor of J and K is equal to president of India. अगर गवर्नर ऑफ जे एंड के नहीं था किसी टाइम पे अवेलेबल या कुछ भी, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही सब कुछ है उसके लिए। तो सुनो अब मेरे दोस्तों, इस पॉइंट को समझना। कौन चाहिए था हटाने के लिए? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। वो प्रेसिडेंट को बोलती, प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालता। ये प्रेसिडेंट ने ऑर्डर किसके कहने पे फिर निकाला? तो सुनो, प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाला पार्लियामेंट के कहने पे। कैसे हुआ ये? प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकालते हुए पता है क्या किया? सबसे पहले पता है क्या हुआ? एक आर्टिकल है, आर्टिकल 367 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, इसको बोलते हैं इंटरप्रिटेशन आर्टिकल या इंटरप्रेटिंग आर्टिकल। अगर आपको कोई वर्ड समझ में नहीं आता है ना कॉन्स्टिट्यूशन का, तो प्रेसिडेंट के पास एक पावर है, पता है क्या? Article 370 of Indian constitution, article 367 of Indian constitution president को एक पावर देता है। प्रेसिडेंट साहब आपके पास ये पावर है, अगर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की कोई बात समझ नहीं आती तो आप ऑर्डर निकालना और बोलना दिस इक्विवेलेंट टू दिस. अगर ये समझ नहीं आता आप बोलोगे अभी इसके बदले ये है। तो प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाला, बोला कि मेरे को ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली आप जे एंड के समझ नहीं आता ये क्या है, है नहीं बॉडी, दिखती नहीं बॉडी, किसी के सामने नहीं है, मेरे सामने नहीं है, मुझे नहीं पता ये कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, मेरे को समझ नहीं आता, मैं इसको इंटरप्रेट करूंगा। इंटरप्रिटेशन आर्टिकल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, आर्टिकल 367, आर्टिकल 370 जो हटाया गया उससे पहले तीन आर्टिकल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के। तो प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाला और पता है क्या बोला? आर्टिकल 367 में के अंडर प्रेसिडेंट का ये पावर है ऑर्डर निकालना और बोलना दिस इक्वल टू दिस, कुछ भी। आर्टिकल 367 के अंडर प्रेसिडेंट ने जो ऑर्डर निकाला ना, तो प्रेसिडेंट ने बोला constituent assembly of J and K मेरे को समझ नहीं आता ये कौन सी असेंबली है, ये है बराबर लेजिस्लेटिव असेंबली। हाँ लेजिस्लेटिव असेंबली मेरे को समझ आता है क्या है। तो प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाल के बोला constituent assembly equal to legislative assembly. तो यहां पे अब चाहिए था legislative assembly of J and K, वही वही रिकमेंड करती प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट ऑर्डर निकालता। लेकिन लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ जे एंड के थी नहीं 5 अगस्त 2019 में, लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ जे एंड के थी नहीं 5 अगस्त 2019 में, क्योंकि 5 अगस्त 2019 में यहां पे प्रेसिडेंट्स रूल था, लेजिस्लेटिव असेंबली भी नहीं थी। तब कौन बोलेगा प्रेसिडेंट को ऑर्डर निकालो?
याद करो president's rule, legislative assembly equal to parliament. Parliament ने बोला प्रेसिडेंट को क्या आप ऑर्डर निकालो, और प्रेसिडेंट ने ऑर्डर निकाला, और उस ऑर्डर में क्या लिखा गया याद रखना। उसमें बोला प्रेसिडेंट ने कि सारे प्रोविजंस ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एप्लीकेबल टू जे एंड के हैं। सारे provisions of Indian constitution applicable to J and K, मतलब आर्टिकल 3 भी एप्लीकेबल टू जे एंड के हैं। मतलब कि अब आर्टिकल 3 के अंडर पावर है पार्लियामेंट के पास कि वो जे एंड के को स्टेट यूटी तोड़ सकता है, जोड़ सकता है, वो कर सकता है, ये कर सकता है। तो आर्टिकल 370 के हटने के बाद ही आर्टिकल 3 अप्लाई हुआ जे एंड के के ऊपर, और आर्टिकल 3 के पावर के अंदर पार्लियामेंट ने जे एंड के को बाइफरकेट किया इनटू 2 यूनियन टेरिटरीज। इतना आपको समझ में आ गया है ना। तो अब, अब यहाँ पे आपको इतना तो समझ आ गया, लेजिस्लेटिव या कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहिए थी, लेकिन constituent assembly equal to legislative assembly, interpreting, interpreting article में प्रेसिडेंट ने बोला। अब यहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली चाहिए थी, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चाहिए थी, वो इक्वल टू लेजिस्लेटिव असेंबली, और यहाँ पे क्या लिखा है पढ़ो, legislative assembly is equal to parliament. तो पार्लियामेंट ने जो बोला वो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का बोलना। तो पार्लियामेंट ने बोला प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट साहब ऑर्डर निकालो और आर्टिकल 370 को फिनिश करो, बस यही तो है ना, यही तो है ना। अंडर आर्टिकल 370 पार्लियामेंट ने बोला, क्योंकि इसके बदले पार्लियामेंट, पार्लियामेंट ने बोला प्रेसिडेंट को ऑर्डर निकालो और खत्म करो इसको, खत्म करो इसकी लैंग्वेज, वहां पे कुछ और डाला गया है। ओके, यहां तक आपको समझ में आ गया। अब है आपके सामने 5 शेड्यूल्स, ये है 5 शेड्यूल्स मेरे दोस्तों, 1 2 3 4 5, ये आप खुद पढ़ो, ऐसे टाइम हो जाएगा ज़ाया। ये है 14 पार्ट्स और हर एक पार्ट में एक एक सेक्शन आता है। अब ये जो फोर शेड्यूल्स हैं और ये जो पार्ट्स हैं मेरे दोस्तों, और ये जो पार्ट्स के साथ 2019 में फर्स्ट ऑर्डर आया, सेकंड ऑर्डर आया, थर्ड ऑर्डर आया, यही हमें अब डिटेल से पढ़ना है। अब हमें लेक्चर में क्या पढ़ना है, लेक्चर में हमें यही पढ़ना है कि 5 शेड्यूल्स क्या क्या है, पार्ट्स के बारे में पढ़ना है, और मेरे दोस्तों और लास्ट में हमें पढ़ना है 2020 में कुछ हुआ, फर्स्ट ऑर्डर, सेकंड ऑर्डर और थर्ड ऑर्डर आया। ठीक है, चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब ये आगे आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। Okay, bye.